साला सर के धाम की गाथा साला सर के धाम की गाथा भगतों बड़ी महान है साला सर वाले करते हर दुखों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा साला सर मंदिर के अंदक बाला आप पथारें मंदिर आने वालों के सब बिगडे काज सवारें भूत प्रेत की बाधा हो या काम न धन्दा चलता हो चाहे कितने प्रयास किये हो फिर भी काम न बनता हो बिगडा काज करे बाला जी हाँ बिगडा काज करे बाला जी पावन इनका नाम है साला सर वाले करते हर दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा मदिकों बड़ी वहान है साला सर वाले करते हर दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा मंदिर के बनने की गाथा पावन बड़ी सुहानी है वेद पुराणों रिशी मुनिनने सच्चे मन से बखानी है मनवाणी को निर्मल करके पावन कथा सुनाता हूँ कैसे मंदिर बना यहां पर भकतं आज बताता हूँ भकत कहे बाला जी इनको और यही हनुमान है साला सरवाले करते हर दुखों का निदान है जुखणों का निदान है साला सर के भाला किदात वकतं बड़ी बहान साला सर के धाम की गाथा सन सत्रा सो चौन की मैं तुमको बात बताता हूँ राजिस्थान ना गोर जिले में काओं असोट ले जाता हूँ जाट किसान केत में अपने भक्तों हल चलाता था तब उसके हलका एक कोना वस्तू से टकराता था उस किसान ने कोद के देखा हाँ उस किसान ने कोद के देखा धूआ वो हैरान है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाता मगतों बड़ी वहान है साला सर वाले करते हर दुखों का नीदान है साला सर के धाम की गाता हनुमान जी की एक मुर्ती उसको वहां दिखाई थी बड़े प्रेम से और शद्दा से मुर्ती उसने उठाई थी पतनी जब खाना ले आई मुर्ती उसको दिखाई थी मुर्ती को पलू से पहुचा करदी साफ सपाई थी मुर्ती को घर में ले आए हाँ मुर्ती को घर में ले आए किया बहुत सम्मान है साला सर वाले करते सब दोखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की पाता मद तो बड़ी बहान है साला सर वाले करते हर दोखों का नीदान है मुर्ती मिलने की तो कहानी सारे गाउं में फैल गई भारी भीड दर्शन करने उनके घर में आने लगी काउं असोठा केठा तुरको भगतों सपना आया था मुर्ती साला सर भिजवाओं सपने ने बतलाया था साला सर मोहन जी रहते हाँ साला सर मोहन जी रहते खनुमत भक्त महान है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा, मग तो बड़ी महान रे साला सर दाले करके हर दुख्णों काने गान रे साला सर के धाम की गाथा साला सर में मोहन दास जी हनुमत भग महान के राम नाम का जाप वो करते जाते शीहन मान के उनको भी तो वाला जीन सपन में दर्श दिखाया था मुझे को साला सर ले आओ बाला जी ने बताया था बाला जी ने क्या समझाया हाँ बाला जी ने क्या समझाया गाथा बड़ी महान है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है दुखडों का नीदान है साला सर के था मुकी काथा शाला सर के था मुकी काथा मुर्की को एक बेल गाड़ी में श्रधा से तुम रखवाना बेल गाड़ी को कोई नहां के जानवात का रख लेना चलते चलते बेल गाड़ी पिर जिस स्थान पे रुक जाएं मोहन दास ध्यान से सुन लो वहीं मंदिर तो बल जाएं बैल गाड़ी पर फिर शधा से बैल गाड़ी पर फिर शधा से भिठलाए हनुमान है साला सर वाले करते हर दुखों का नेदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा मगतों बड़ी बहान है साला सर बाले करती हर दुखणों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा और इक बात भी बाला जिन सपने में बतलाई थी मोहन दास परम भक्तून के इसलिए समझाई थी बैल गाड जिस पर मेरी मुर्ती सुन लो फिर आएगी ये दुनिया उसको पूजेगी फिर से नहीं चलाएगी बैल गाड का आज भी भक्तून आँ बैल गाड का आज भी भक्तून मंदिर में इस्थान है साला सरवाले करते सब दुखों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा मद तो बड़ी वहान है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा चलते चलते बैल गाड वो साला सर में रुक गई वाला जी समान में सारी भगतों की दोली जूक गई मोहन दास भगत ने वहां पर मंदिर फिर बनवाया था वाला जी की मुर्ती को फिर इस्थापित करवाया था भगतों ने शद्धा से की ना भगतों ने शद्धा से की ना वाला जी का गुणगान है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा भगतों बड़ी बहान है साला सर वाले करते हर दुखों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा यही से थोड़ी दूरी पर तो अंजनिमा का मंदिर है अंजनिमा की पावन मूरत भगतों वस्ती अंदर है श्री हनुमत का दर्शन करके भगत वहाँ पर आते हैं वाला जी के संग संग भगतों अंजनि किरपा पाते हैं अंजनिमा की किरपा भगतों आँ अंजनिमा की किरपा भगतों दुनिया में महान है साला सर वाले करते सब दुखों का नेदान है साला सर के धाम की गाथा श्रावन दश्वी मंगलवार का पावन भगतों दिन आया नोहन दास भगत के मन में पाला जी का ध्यान आया देसी घी और सिंदूर से मुर्ती का शिंगार किया जाड़ी मूच तिलक माथे पर पाला जी के लगा दिया तब से इस पावन स्वरूप को करते भगत प्रणाम है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गात भगतों बड़ी वहान है साला सर वाले करते हर दुखणों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा वैसे तो पूरे साल ही भीड यहां पर भारी है बालाजी का दर्शन करते यहां आते नरनारी है पर मंदिर पर तीन दिनों का मेला यहां पर लगता है मंगल और शनी को भगतों अनुमत किरपा करता है मेलों की मैं तिथी बताऊं आ मेलों की मैं तिथी बताऊं सुनूलों लगा कर ध्यान है साला सर वाले करते सब गुखों का नेदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा भगतों बड़ी महान है साला सर बाले कर दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा चैत्र शुक्ल की चतुर दशी को पहला मेला भरता है भगत हर कोई मंदिर आता पूरी मुरादे करता है पूर्णिमा हनुमान जयनती भगतों पावन आती है बाला जी का दर्शन करने सारी दुनिया आती है राम नाम का जाप है करते सारे राम नाम का जाप है करते लेते नाम हनुमान है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गातों मगतों बड़ी मान है साला सर वाले करते हर दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा शुक्ल चतुर दशिभादर पद की तीजा पावन दिन भगतों बाला जी का दर्शन करने का पावन दिन ये भगतों इन मेलों में लाखो करोणों शधालू जन आते हैं बाला जी की जैज बुलाते चंदन तिलक लगाते हैं साला सर वाले बाला जी हाँ साला सर वाले बाला जी तेव तबड़े महान है साला सर वाले करते सब दुखों का नीदान है दुखणों का नीदान है साला सर के धाम की गाथा मग तो बड़ी वान है साला सर के धाम की गाथा